Hello boys and welcome to another vlog. आप लोगों ने बहुत ज़्यादा फरमाइश की थी इस व्लॉग के लिए कि एक GARAGE TOUR की वीडियो बनाएं और हम लोगों को बाइक बाइक्स तो आप लोगों ने देखे हुए हैं और बाइक्स भी दिखाएं, बाइक्स का ओवरव्यू भी दें, बाइक्स की मेंटेनेंस के ऊपर आप लोगों ने ख़ास क्वेश्चंस किए होते हैं कि बाइक्स को आप मेंटेन कैसे करते हैं। आ, मैं लाहौर में नहीं रहता, बहावलपुर में रहता हूँ, तो बहावलपुर में कैसे मेंटेन किया जाता है बाइक्स को, और दूसरा अगर आप मेंटेन खुद करते हैं तो कौन सी प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं। तो आज की वीडियो के अंदर आप लोगों को हम यही सब कुछ दिखाएंगे। बाइक्स की मेंटेनेंस के बारे में आपको बताऊंगा, बाइक्स का एक ओवरव्यू आपको देता हूँ। दोनों बाइक्स यहाँ पे मौजूद हैं और जो मैं प्रोडक्ट्स यूज़ करता हूँ वो भी आप लोगों को दिखाता हूँ। ज़रा डिफरेंट व्लॉग है, आज हम इसी रूम के अंदर होंगे और आप लोगों से गपशप करते हैं। एंजॉय करें आज के व्लॉग को। सबसे पहले जी आपको ओवरव्यू देते हैं the beautiful, मैं अपना मास्क उठा लूँ, the beautiful Ducati Multistrada 950S। ये बाइक हमने आज से कुछ अर्सा पहले अमेरिका से इंपोर्ट किया है। Beautiful machine, beautiful beautiful machine, जितनी भी इसकी तारीफ़ की जाए कम है। ब्रेम्बो ब्रेक्स फ्रंट से मैं शुरू करता हूँ। uh, ये आफ्टर मार्केट इसके ऊपर लाइट्स लगी हुई हैं, बहुत इंपॉर्टेंट ये लाइट्स हैं और रात को बहुत फ़ायदा देती हैं। uh, उसके बाद हम लोग ऊपर आए तो बाइजेनॉन हेडलैम्प्स, इसके अंदर कॉर्नरिंग लाइट्स भी है जो फंक्शन बिल्ट इन है इसके अंदर। ए बी एस ब्रेक्स मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, 19 का फ्रंट टायर है, 17 का बैक टायर है। इसके जो आ, दूसरे जो टायर्स थे एटी ट्वेंटी मैंने टायर्स मंगवाए हुए हैं इसके मिचलिन के, वो लाहौर पड़े हुए, मेरा चक्कर लगेगा तो वो हम इंशाल्लाह इस पर लगाएंगे। आ, उसके अलावा इस बाइक्स के इस बाइक के अंदर क्विक शिफ्टर, ऑटो ब्लिपर और ट्रैक्शन कंट्रोल, ए बी एस, मतलब फुली लोडेड मशीन है। और ख़ास तौर पे ये जो कलर है, अगर आप इसको अपनी आंखों के सामने देखें तो फिर ही ये कलर जस्टिफाई होता है। Beautiful colour scheme, beautiful machine, heated grips हैं इसके अंदर जी, और क्रूज़ कंट्रोल है इसके अंदर, गार्मिन का हमने नेविगेशन लगाया हुआ है। Beautiful machine, I am very happy with this one. और नंबर भी इसका इंशाल्लाह इस वीक लग जाएगा इंशाल्लाह। बाकी ये इसकी की है जी, सिंपल की जैक नाइफ, ये बस आपने अपनी पॉकेट में रखनी होती है। ये इसकी दो कीज़ आई थी, ये इसकी एक की है, दूसरी जो है वो मेरे पास घर है। स्टार्ट करने के लिए आप सिंपल ये बटन भी प्रेस कर सकते हैं, इग्निशन ऑन करने के लिए यहाँ से इसको ऐसे भी कर सकते हैं तो इग्निशन ऑन हो जाएगी। उसके बाद आप इसको ऊपर की तरफ करें, अच्छा, जो एग्जॉस्ट इसका है वो मैंने अभी तक चेंज नहीं किया, स्टॉक एग्जॉस्ट है। I am pretty happy with this one. अभी तक <laughs> मुझे कोई इससे प्रॉब्लम नहीं हो रहा, तो इट्स गुड, इट्स गुड। अभी हम चलते हैं uh, दूसरे बाइक की तरफ। The second bike is Kawasaki H two R, the monster, the beast. इसकी कैसे तारीफ़ की जाए, <laughs> अल्फाज भी नहीं होते, मगर क्या ज़बरदस्त बाइक है जी। आफ्टर मार्केट इसके अंदर कुछ भी नहीं है सिवाय इस फ्रंट वाइज़र के। ये मैंने अभी टॉर्क से ऑर्डर करवाया था और ये विद इन ट्वेंटी डेज़ हमें मिल गया है और ये मैंने खुद ही इंस्टॉल किया है। इन दोनों बाइक्स की जितनी भी मेंटेनेंस होती है सब मैं खुद करता हूँ। जो इजी वाली मेंटेनेंस होती है like oil change, oil filter, air filter, वो सब कुछ मैं खुद कर रहा हूँ। Look at this beauty, the original Kawasaki H two R exhaust, जिसका हमने भगा भगा के कलर तकरीबन सारा ही चेंज कर दिया। ब्यूटीफुल मशीन, ब्यूटीफुल, जितनी तारीफ़ की जाए कम है। इस बाइक को अभी मैं स्टार्ट करता हूँ, मगर वीडियो के एंड में इसे स्टार्ट करेंगे क्योंकि आपको पता है कि ये हम एक बंद कमरे में हैं तो जो एग्जॉस्ट की गैसेस होती हैं वो इकट्ठी हो जाती हैं, तो हम इसको बिल्कुल एंड में स्टार्ट करेंगे और थोड़ा सा इसका साउंड सुनाएंगे आपको। अभी चलते हैं मेंटेनेंस पार्ट्स की तरफ। बॉयज़, अब मैं आ गया हूँ मेंटेनेंस वाले सेक्शन पे। आ, यहाँ पे आपको जितनी भी प्रोडक्ट्स नज़र आ रही हैं इसमें से कोई एक प्रोडक्ट भी स्पॉन्सर्ड नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये आ, मैं मैंने ये जितनी भी प्रोडक्ट्स यहाँ पे पड़ी हुई हैं सब कुछ मैंने बहुत धोखे खाने के बाद और बहुत प्रोडक्ट्स यूज़ करने के बाद मैं इन प्रोडक्ट्स तक पहुँचा हूँ, ठीक है। तो मेरा ये फ़र्ज़ बनता था कि मैं आप लोगों को भी थोड़ा सा गाइड करूँ कि कौन सी प्रोडक्ट अच्छी है और कौन सी प्रोडक्ट मैं यूज़ करता हूँ, तो आप लोगों को बताऊँ। सबसे पहले हम चलेंगे ऑयल्स एंड एडिटिव्स की तरफ। ऑयल अभी यहाँ मेरे पास लिक्विड मोली पड़ा हुआ है टेन डब्ल्यू फोर्टी, मगर मैं यूज़ नहीं कर रहा क्योंकि जो कावासाकी का रिकमेंडेड कावासाकी का ऑयल है अभी मेरे पास यहाँ नहीं है। मैं वो कावासाकी एच टू are के लिए यूज़ कर रहा हूँ, वैसे मेरे पास आ, हर टाइम मौजूद होता है। डुकाटी मल्टी स्ट्राडा में मैं जो रिकमेंडेड है एम्स ऑयल या इसको ए एम एस ऑयल भी आप बोल सकते हैं, फिफ्टीन डब्ल्यू फिफ्टी हंड्रेड परसेंट जो सिंथेटिक होता है वो, ये मैंने काफ़ी सारे मंगवा के रखे हुए हैं अजीम भाई से, तो ये मैं यूज़ कर रहा हूँ। ये ऑयल डुकाटी मल्टी स्ट्राडा का मैं ख़ुद चेंज करता हूँ, ऑयल फ़िल्टर भी। नाइन थाउजेंड माइल्स तक आप चला सकते हैं, मगर आपका भाई सिर्फ दो तीन हज़ार में चेंज कर लेता है, क्योंकि मैं थोड़ा सा वहमी हूँ। बाकी ऑयल फ़िल्टर अवेलेबल होते हैं हर टाइम, एयर फ़िल्टर भी अवेलेबल होते हैं, आप जिस टाइम आपको चाहिए हो हम टॉर से मंगवा लेते हैं और उसे चेंज कर लेते हैं खुद ही। अच्छा, अब आ जाते हैं थोड़ा सा वॉश एंड वैक्स की तरफ। बॉयज़, मेरे पास इस टाइम ना कोई चार पांच किस्म के शैम्पूज़ यहाँ पे पड़े होंगे और मैं आपको बरादराना बताऊंगा कि सबसे अच्छी चीज़ वॉश एंड वैक्स में आप कौन सी यूज़ कर सकते हैं, सिंपल एंड गुड। अगर मैं इस तरफ आऊँ तो सबसे पहले मेरे पास ये देखें आप, टर्टल का एक्सट्रीम नैनोटेक शैम्पू पड़ा हुआ है, कोई ज़रूरत नहीं है आपको लेने की, किसी काम का भी नहीं है, ठीक है। अब मैं फ्रेंकली आपको बताऊंगा, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे आए, मैगवायर्स का मेरे पास गोल्ड क्लास पड़ा हुआ है, कोई ज़रूरत नहीं है लेने की, ठीक है, not bad मगर not worth the money, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे आएँ तो आपके पास ये टर्टल का hybrid solution ceramic wash and wax, किसी काम का नहीं है, ठीक है। शैम्पू जो सबसे बेस्ट है जो मैंने आज तक यूज़ किया है, it's Autoglym ultra high definition shampoo. इससे अच्छा शैम्पू बॉयज़ ना आज तक मैंने देखा है ना मैंने कभी यूज़ किया। अगर आपके पास बाइक है, अगर आपके पास कार है, कोई भी चीज़ आप अपना वॉश एंड वैक्स करते हैं तो I think this is the best shampoo. और अगर आप में से कोई ये यूज़ करेगा तो आप मुझे बता सकते हैं ये कितना ज़बरदस्त शैम्पू है। इसके मुकाबले का शैम्पू कोई भी नहीं है। और ये बिल्कुल भी ये कोई स्पॉन्सर्ड नहीं है, ये ऑटोग्लिम यूके की कंपनी है, पाकिस्तान से मैंने ऑटो हब से मैं ऑर्डर करता हूँ इसको। ये जितनी भी प्रोडक्ट हैं ये सारी ऑटो हब से ऑर्डर हुई हुई हैं। मेरे पास ये देखें काफ़ी सारे ये वाले शैम्पू मैंने रखे होते हैं स्टॉक के अंदर ना। राउंड अबाउट को फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड या फोर थाउजेंड सेवन हंड्रेड इसकी प्राइस है इस शैम्पू की, इस इस बॉटल के इस साइज़ की। और ज़बरदस्त बॉयज़, ज़बरदस्त। एक चीज़ ये मैं हमेशा अपने पास रखता हूँ, ऑटोग्लिम का इंसेक्ट रिमूवर। जब भी आप राइड करके आते हैं आपके बाइक के फ्रंट पे बहुत ज़्यादा वो मच्छर वगैरह लग जाते हैं, तो आप इसको सिंपल स्प्रे करें, थर्टी सेकेंड्स का वेट करें और उसके बाद सिंपल कपड़ा फेर दें तो ये बिल्कुल क्लीन हो जाता है। बाइक के अक्सर आप जो चेन वाली जगह होती है वहाँ पे अक्सर आप वो लगाते रहते हैं, कोई लिक्विड लगाते रहते हैं या आप उसको क्या बोलते हैं, एक चीज़ लगाते हैं, कोई जो जेल की तरह की होती है, अब खैर आपको याद है तो बताइएगा, वो लगाते रहते हैं। तो उसकी वजह से होता ये है कि वहाँ पे काफ़ी टार एक्यूमुलेट कर जाती है। तो उसके लिए मैं ये सोनिक्स का जो टार रिमूवर है ये यूज़ करता हूँ। और बाकी आप ये ये इस तरह के प्रोडक्ट्स भी यूज़ कर सकते हैं। फास्ट एक्टिंग डब्ल्यू डी फोर्टी का डी ग्रेसर है, एस्टोनिश का मेरे पास इंजन डी ग्रीसर पड़ा हुआ है, सोनिक्स का पड़ा हुआ है। सोनिक्स का ग्लास क्लीनर भी मैं यूज़ कर रहा हूँ सिर्फ फ्रंट के लिए, वाइजर्स वगैरह के लिए और फ्रंट शील्ड के लिए।
बाकी अगर डिफरेंट प्रोडक्ट्स में है, मेरे पास ये फार्मूला वन के काफ़ी सारे डिटेलर्स पड़े हुए हैं, मगर मैं बहुत कम यूज़ करता हूँ ये वाली चीज़ें। ये सोनेक्स का भी मेरे पास ये वाले पड़े हुए हैं, ये डैशबोर्ड के लिए होता है, मगर आप अपने जो बाइक के प्लास्टिक पार्ट्स होते हैं उसके ऊपर ही यूज़ कर सकते हैं। बाइक को वॉश करने के बाद जो मैं प्रोडक्ट यूज़ करता हूँ वो आर्मर ऑल का ये शील्ड है, इवन बेटर देन वैक्स। ये बहुत ज़बरदस्त है, इसको सिर्फ आप स्प्रे करें, टेन सेकेंड्स थर्टी सेकेंड्स का वेट करें और उसके बाद आप एक साफ़ क्लॉथ से उसको फेर दें तो बिल्कुल ऐसे लगेगा जैसे आपने वैक्स कर लिया अपने बाइक को। ज़बरदस्त। और एक और चीज़ जो आप अपने बाइक पे यूज़ कर सकते हैं वो ये है, होश खाइम का रिएक्टिव व्हील क्लीनर है। ये भी मैं हमेशा अपने पास रखता हूँ। आपके व्हील्स के अंदर अक्सर पानी रुकने की वजह से जंग लग जाता है, तो अगर आप इसको स्प्रे कर दें और एक दो मिनट के बाद वहाँ पानी फेर दें तो ये सारा आप इवन स्प्रे करने के बाद देखेंगे कि ये ट्रांसपेरेंट होता है, और अगर आप थर्टी सेकेंड रुकेंगे तो आपके वो जहाँ जहाँ लगा होगा वो सारी जगह पिंक हो गई होगी, मतलब वो जितना आयरन और रस्ट जो चीज़ भी होती है सब कुछ निकाल लेता है। तो ये बहुत अच्छी प्रोडक्ट है, होश काइम रिएक्टिव व्हील क्लीनर, ये जर्मन कंपनी है। <laughs> होपफुली आप लोगों को वही साउंड सुना होगा जो मुझे सुना है और जिस तरह मेरे कान बज रहे हैं। <laughs> सो बॉयज़, ये था आज का हमारा एक शॉर्ट सी वीडियो और एक गैराज टूर। होपफुली आप लोगों को पसंद आया होगा। इंशाल्लाह अब हमारा जो वीडियो शुरू होगी, जो असल हमारी वीडियो शुरू होंगी वो होंगी जी world's fastest H two R the build series हमारी शुरू हो रही है world's fastest H two R की इंशाल्लाह। स्टे ट्यून्ड जो नेक्स्ट वीडियो होगी वो एच टू आर पे और जो हमारी जर्नी स्टार्ट होगी इंशाल्लाह आपको साथ रखेंगे और आपको स्टेप बाय स्टेप हर चीज़ के बारे में साथ साथ बताएंगे भी सही। So thank you so much for watching today's vlog. अपना ख्याल रखिएगा। Till next time, take care, bye bye.